तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है, what happens at the synapse between two neurons. तो जो यहाँ पे दोनों neurons के बीच में जो यहाँ पे स्नैप्स होता है वो यहाँ पे क्या करता है। स्नैप्स हम यहाँ पे गैप भी बोल सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा होगा, ये हमारे यहाँ पे क्या है, स्नैप्स है। स्नैप्स को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, gap between two connecting neurons. तो यहाँ पे हमारे शरीर में बहुत सारे neurons होते हैं और ये neurons आपस में कनेक्टेड नहीं होते, इनके बीच में हमारे यहाँ पे क्या होता है, स्मॉल गैप होता है और उसी को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, स्नैप्स बोलते हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, ये हमारा जो ए न्यूरॉन है इसको हम यहाँ पे और सिंपल भाषा में समझते हैं। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे क्या है, दो न्यूरॉन है, एक हमारे यहाँ पे ए है, एक हमारे यहाँ पे क्या है, बी है। ए न्यूरॉन का जो हमारे यहाँ पे क्या दे रखा है, एक्सोन दे रखा है और एक्सोन के एंड में हमारे यहाँ पे क्या होता है, नर्व एंडिंग्स होते हैं। नर्व एंडिंग्स के बाद जो हमारे यहाँ पे दूसरा न्यूरॉन स्टार्ट होगा उसमें हमारा सबसे पहले क्या होता है, डेंड्राइट होता है, उसके बाद सेल बॉडी होती है, फिर उसके बाद एक्सोन स्टार्ट हो जाता है यहाँ से, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे क्या होगा, जो पहले वाले का हमारे यहाँ पे क्या होगा, लास्ट जो नर्व एंडिंग होगी और दूसरे वाले का जो हमारे यहाँ पे डेंड्राइट होगा, इन दोनों के बीच में जो हमारे यहाँ पे स्मॉल गैप होगा वही हमारे यहाँ पे क्या है, स्नैप्स है। तो यहाँ पे इसकी डेफिनेशन क्या होगी, there is an extremely small gap between the end of the axon of neuron A and the dendrite of the next neuron B which is called synapse. Synapse यहाँ पे सिंपल भाषा में समझ लो कि यहाँ पे दोनों न्यूरॉन के बीच में जो गैप होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, स्नैप्स कहलाया जाता है, ठीक है। हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कैसे वर्क करता है। अगर ये आपस में कनेक्टेड नहीं है तो जो हमारी इलेक्ट्रिक इंपल्स है वो हमारे यहाँ पे एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में कैसे ट्रांसफर होती है वो हम यहाँ पे समझ लेते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, जो रिसेप्टर होता है, रिसेप्टर हमारे यहाँ पे क्या होता है, एक तरह का सेंस ऑर्गन होता है जो कि यहाँ पे इन्वायरमेंटल चेंजेस से रिएक्ट करता है। जैसे कि यहाँ पे लाइट पड़ी या हीट हुआ या कोल्ड हुआ, तो वो यहाँ पे क्या है, एक तरह का सेंस ऑर्गन है, वो हमारे यहाँ पे क्या करता है, सेंस करता है। उसके बाद हमारी बॉडी में क्या होता है, इलेक्ट्रिक इंपल्स जनरेट होते हैं। इलेक्ट्रिक इंपल्स जो हमारे यहाँ पे जनरेट होता है सबसे पहले वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, डेंड्राइट्स होके कहाँ पर जाता है, पास होते हुए एक्सोन पे जाएगा। उसके बाद वो हमारे यहाँ पे क्या जाएगा, नर्व एंडिंग पे, या बोल सकते हैं end of axon of sensory neuron. उसके बाद वो यहाँ पे क्या होता है, इन दोनों के बीच में गैप में आएगा, गैप में वो एक तरह से क्या करेगा, केमिकल सबस्टेंस रिलीज करेगा और वो जो हमारे यहाँ पे केमिकल सबस्टेंस रिलीज करेगा उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर सबस्टेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम यहाँ पे, न्यूरो ट्रांसमीटर, न्यूरोट्रांसमीटर सबस्टेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं यहाँ पे, न्यूरोट्रांसमीटर सबस्टेंस, ठीक है, जो कि यहाँ पे दोनों नर्व के बीच के गैप में क्या होता है, रिलीज होता है, जिससे कि यहाँ पे क्या होता है, ये कनेक्ट हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, ये एक तरह से गैप को फिल करता है और जो हमारे यहाँ पे इलेक्ट्रिक इंपल्स पहले वाले न्यूरॉन में गया था और वो हमारे यहाँ पे सेकंड वाले न्यूरॉन में क्या होता है, ट्रांसफर हो जाता है। और उसके बाद यहाँ पे सारे न्यूरॉन के बीच में जो गैप होते हैं वो इस तरीके से ही फील होते हैं, क्योंकि हमारे शरीर में सिर्फ एक न्यूरॉन नहीं होता, बहुत सारे न्यूरॉन होते हैं जो कि आपस में ऐसे ही कनेक्टेड होते हैं और इलेक्ट्रिक इंपल्स यहाँ पे ऐसे जनरेट होके फिर वो हमारे कहाँ पर जाएगी, स्पाइनल कॉर्ड एंड ब्रेन में जाएगी। उसके बाद हमारे यहाँ पे क्या होगा, मोटर neurons यहाँ पे क्या करेंगे, इंपल्स जनरेट करेंगे, जो कि हमारे मसल सेल्स को बताएंगे कि हमें यहाँ पे ये वाली चीज़ करनी है, वो इसको यहाँ पे मसल्स को स्ट्रेच करेगा और उस हिसाब से हम वहाँ पे क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगे।
तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।